हिमाचर प्रदेश में अब सेब सिजन आखरी चरण पर है वहीं अधी बात करें सेब बागवानी की तो कई बार खराब मौसम और ओलावरिष्टी के कारण फसल खराब हो जाती है और अधिक ओलावरिष्टी से सेब दागी हो जाते हैं ऐसे में अब सेब बागवानों को खब बिदाले नौनी ने ऐसे सेप से सिर्का बनाने की आधुनिक तकनीक विक्सित की है। वर्ष 2018 में हिली फूर्ड ने विश्विद्याले के साथ एक समझोते पर हस्ताक्षर किये थे। शोध के बाद सिर्के और बेस वाइन के उत्पादन में आने वाली समस्याओं का समधान किया है और व्यापक शोधकारे के बाद एक संशोधित प्रक्रिया विक्सित की है। एपल साइडर विनेगर के उत्पादन के लिए एक संशोधित पाइलेट सिर्का उत्पादन से यंत्र भीविक्सित किया गया है और उन्होंने इसी के परियोग से सिर्के को तयार किया है। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में आधुनिक तकनीक हिमाचल प्रदेश में से बागवानों किरिये वर्दान सावित होगी। अस्तमा और पाचन तंतर से सम्मंधी बिमारियों पर कारगर सावित होगा और इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करेगा। हम लोग सेव में होने वाली जिदिविक शक्ति है उसको मिनिमाइज करना चाहते हैं। हमारी छेतर में सेव अधिक मातरा में वेश्ट होता है जिसका लोगों को दाम नहीं मिल पाता है। हम लोगों ने इस सेव को इस्तमाल करने के बारे में सोचा। इसी सरंखला में हमने जगा जगा खोजमीन के पशार पाया कि वाइस पर्माइर उनिविस्ट्री नौनी के पास एपल साइडर विनिगर का एक पांच साथ में शोद किया हुआ है। हम लोगों ने उनके साथ यह फॉर्मुला उनुबंद किया और इस पर और उनिवाइस पर करने का निश्य किया। इसमें हमारी टेक्नलोजी को हमारे निरेशन किया हमारे यहां जो बनवाने में हमारे काफी हल्प की किया है और वो जो एसीडिटी इसमें में नियुक्त होनी चाहिए उसके साथ से इन लोगों ने यह पाद बनमाया है ये एपल साइडर विनिगर हमारे शरीर में कई रूप से काम आता है जैसे अस्तमा, गट्या, डायबोटीज, हाई ब्रेट पेशर और इसके अरावा भी कई रूप में इसको लोप इस्तमार करते हैं बता दें कि इसकी कीमत दूसरे सिर्के की अपेक्षा कम है और बाजार में लोग इसे स्थाड़े 400 रुपए प्रति लीटर खरीच सकते हैं